हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में आप सभी pf के मेंबर्स को पांच बड़े बदलाव के बारे में बताने वाला हूं जो कि Passbook portal में किया गया दोस्तों, आप सभी लोगों को पता ही होगा कि पिछले कई दिनों से हमारा pf का Passbook portal काम नहीं कर रहा था, उसमें मेंटेनेंस का काम चल रहा था दोस्तों। तो कल दोस्तों वो प्रॉब्लम ठीक हो गया था, लेकिन हम लोग लॉगिन नहीं कर पा रहे थे दोस्तों। जब मैंने लॉगिन किया दोस्तों तो वहाँ पर मैंने बहुत सारे बदलाव देखे हैं जो कि मैं आप सभी pf मेंबर्स को बताने वाला हूँ। साथ में आप सभी लोगों को ये भी बताने वाला हूँ कि ये जो बदलाव किया गया है इससे सभी pf मेंबर्स को फ़ायदा होगा, नुकसान होगा या फिर क्या फ़र्क पड़ेगा। अगर आप एक pf मेंबर हैं दोस्तों तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। अगर आप जानते हैं कि pf के Passbook portal में कई दिनों से मेंटेनेंस का काम चल रहा था तो ये जानना बहुत ही ज़रूरी है कि इस मेंटेनेंस के बाद क्या कुछ बदला है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों मैं आप सभी लोगों को दिखा देना चाहता हूं कि सबसे पहला जो अपडेट है वो क्या किया गया है। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं, जब आप pf के Passbook portal में आएंगे दोस्तों तो आप सभी लोगों को यहाँ पे नया कैप्चा कोड दिखेगा। पहले दोस्तों कुछ पुराने टाइप के कैप्चा कोड देखने को मिलते थे दोस्तों, जहां पे आपको प्लस माइनस करने के लिए आपको कहा जाता था, लेकिन आप, आप सभी लोगों को इस टाइप का कैप्चा कोड देखने को मिल जाएगा। तो ये रहा दोस्तों पहला अपडेट। उसके बाद दोस्तों जब आप अपना यूएन नंबर और अपना पासवर्ड फिल करेंगे दोस्तों, उसके बाद ये जो कैप्चा कोड है ये डाल देने के बाद जब लॉगिन करेंगे तो ये लॉगिन हो जाएगा दोस्तों। और लॉगिन होने के बाद दोस्तों कुछ इस टाइप का इंटरफेस आएगा। जैसे आप यहाँ पे आएंगे दोस्तों आपको पता चलेगा कि अरे कुछ तो नहीं बदला है, फिर ये क्या मतलब किस टाइप का मेंटेनेंस चल रहा था दोस्तों। तो रुकिए मैं आप सभी लोगों को दिखा देता हूँ कि क्या क्या बदला गया है दोस्तों। तो आप सभी लोगों को कुछ इस टाइप का इंटरफेस आता है जहाँ पे आप सभी लोगों को मेंबर आईडी को सेलेक्ट करने के लिए कहा जाता है। तो जिस भी कंपनी का आप pf का Passbook या फिर क्लेम हिस्ट्री देखना चाहते हैं वो मेंबर आईडी जैसे ही आप यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे दोस्तों तो देख सकते हैं यहाँ पे दो ही ऑप्शन दिए जा रहे हैं। पहले दोस्तों यहाँ पे तीन ऑप्शन दिया जा रहा था, Passbook देखने के लिए दो ऑप्शन था दोस्तों, ठीक है, एक न्यू का था दोस्तों और एक ईयरली का था। तो यहाँ दोस्तों जो तीसरा ऑप्शन दिया जाता था वो हटा दिया गया है। अभी अगर आप चेक करेंगे दोस्तों तो दो ही ऑप्शन देखने को मिलेगा, एक दोस्तों हटा दिया गया है। एक अब आप अपना क्लेम स्टेटस देख पाएंगे और दूसरा अपना Passbook चेक कर पाएंगे दोस्तों। तो ये रहा दोस्तों अपडेट, ठीक है। लेकिन इसके बाद भी अपडेट खत्म नहीं हुआ है दोस्तों। जब आप कोई भी मेंबर आईडी सेलेक्ट करके अगर आप Passbook देखना चाहते हैं दोस्तों तो जैसे ही आप यहाँ पे Passbook पे क्लिक करेंगे दोस्तों, यहाँ पे व्यू Passbook न्यू ईयरली वाले पे जब भी क्लिक करेंगे दोस्तों तो यहाँ पे देख सकते हैं कुछ इस टाइप का आप लोगों के सामने यहाँ पे ऑप्शन आ जाएंगे। आप यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, जैसे आप यहाँ पे व्यू Passbook न्यू ईयरली पे क्लिक करेंगे दोस्तों तो आपका Passbook ओपन हो जाएगा, जहाँ पे आप अपना फाइनेंशियल ईयर वगैरह सेलेक्ट भी कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ पे जो सबसे पहला जो अपडेट किया गया है दोस्तों, यहाँ आपको मैं दिखा देना चाहता हूँ। आप जब जूम करेंगे दोस्तों तो यहाँ पे देख सकते हैं आप सभी लोगों को दो नए ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। एक होता है नॉन टैक्सेबल, एक टैक्सेबल। ये क्या है दोस्तों, आप सभी लोगों को मैं बता देना चाहता हूं दोस्तों कि एक नया नियम आया था कि अगर कोई भी pf मेंबर ढाई लाख से ज़्यादा कंट्रीब्यूशन देता है यहाँ पे, तो ढाई लाख से जितना भी ज़्यादा अमाउंट देगा दोस्तों उस पर जो इंटरेस्ट आएगा उस पर अब आप सभी लोगों को टैक्स भी देना पड़ेगा। तो यहाँ पे टैक्सेबल और नॉन टैक्सेबल कितना अमाउंट है वो आसानी से आप देख सकते हैं।
उसके बाद दोस्तों एक देख सकते हैं, जब आप यहाँ पे मंथ में आएंगे दोस्तों तो बहुत सारे ऐसे मंथ होते हैं दोस्तों जिसमें कि दो या फिर दो से ज़्यादा ट्रांजैक्शन होता है। मान लेते हैं अक्टूबर का महीना है दोस्तों, देख सकते हैं अक्टूबर 2022 में यहाँ पे ट्रांजैक्शन फॉर ड्यू मंथ यहाँ पे ग्यारह दो हज़ार बाईस लिखा गया है। साथ में दोस्तों यहाँ पे बगल में दो है, यानी कि अक्टूबर 2022 के महीने में दोस्तों इनके अकाउंट में दो ट्रांजैक्शन हुआ है। मैं अभी आप सभी लोगों को यहाँ पे क्लिक करके दिखाता हूँ। यहाँ पे दो होगा तो दो दिखेगा, अगर तीन ट्रांजैक्शन होगा तो तीन ट्रांजैक्शन दिखेगा दोस्तों। देख सकते हैं यहाँ पे अक्टूबर 2022 में ही दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं, एक तो इनका एडवांस pf निकाला गया था दोस्तों 16,000 का, और एक इनका जो pf मंथली जमा होता है कंपनी की तरफ से वो जमा हुआ था दोस्तों। तो दो ट्रांजैक्शन है इसलिए यहाँ पे दो दिख रहा है। हो सकता है दोस्तों अगर आप यहाँ पे तीन ट्रांजैक्शन करेंगे तो तीन दिखेगा, चार करेंगे तो चार दिखेगा। तो ये दोस्तों अपडेट था जो कि यहाँ पे किया गया है। यहाँ पे तो हाईलाइट करके आपको दिखा दिखा दिया जाएगा कि इस महीने में आप सभी लोगों को यहाँ पे एक से ज़्यादा ट्रांजैक्शन है, इसलिए यहाँ पे इस पैराग्राफ को हाईलाइट करके आप सब, आप सभी लोगों के सामने दिखा दिया जाता है। तो दोस्तों अभी अभी EPFO के Passbook portal में इतने दिन के बाद क्या बड़ा बदलाव किया गया दोस्तों, आप सभी लोगों के सामने मैंने सब कुछ दिखा दिया है। ये जो वीडियो था दोस्तों आप सभी pf मेंबर्स के लिए बहुत ही खास रहा होगा। बहुत ही इंतजार के बाद हमारा Passbook portal चालू हुआ है दोस्तों। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं दोस्तों, अभी अभी अगर आप मुझे नए देख रहे हैं दोस्तों, तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बहुत सारे pf मेंबर दोस्तों वीडियो देख लेते हैं, सब्सक्राइब नहीं करते हैं। हम लोग इतना मेहनत करते हैं दोस्तों आप सभी लोगों के लिए, प्लीज़ आप सभी लोग अपना सपोर्ट दिखाइए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन पे ऑल पे सेलेक्ट कर लीजिएगा। साथ में हम लोगों को आप इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं, फेसबुक पे फॉलो कर सकते हैं, जिसका यूजर आईडी आपको सामने दिख रहा होगा।